और इसी दौरान पीएम मोदी के साथ कार्यक्रम में केंद्रीय रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw भी शामिल हुए, जिन्होंने बाद में bharat 24 से बातचीत करते हुए रेलवे के विकास का पूरा प्लान बताया। आपको सुनवाते हैं।
खुद की है। इस वक्त हमारे साथ केंद्रीय रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw जी हैं। सर, कितनी बड़ी सौगात है DFC का ये कमांड एंड कंट्रोल?
ये operation control center एक बहुत ही आधुनिक operation control center है। इस एक जगह से पूरे 1500 किलोमीटर का कंप्लीट कंट्रोल होता है। एक एक स्टेशन, एक एक ट्रेन, एक एक सिग्नल, एक एक इलेक्ट्रिसिटी पोल, सब चीज़ों का यहाँ पे पूरी एक जगह से कंट्रोल होता है। बहुत ही अच्छी एक आधुनिक व्यवस्था है। जैसा कि आप विकसित देशों में देखते हो उस तरह का कंट्रोल सेंटर है ये, और इससे रेलवे के काम करने के तरीके में बदलाव आएगा। आज माननीय प्रधानमंत्री जी ने देश भर में पिचासी हज़ार, एट्टी फाइव थाउजेंड करोड़ रुपीस के रेलवे के प्रोजेक्ट्स का लोकार्पण किया है। इससे बहुत इकोनॉमिक एक्टिविटी में लाभ होगा। कई नई फैक्ट्रियों का इनॉग्रेशन किया है, दाहोद फैक्ट्री, लातूर फैक्ट्री। इससे उन सब क्षेत्रों में, उन सब एरियाज़ में बड़ी इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी।
सर, क्या इस कमांड कंट्रोल सेंटर से जो माल गाड़ी से माल पहले पहुंचने में महीनों लगते थे, वो अब कुछ दिनों में हो जाएगा?
हाँ बिल्कुल, जो 48 घंटे लगता था समय, दो दिन से ज़्यादा लगता था, वो अब 20 घंटे के अंदर। इस तरह का बहुत इससे लाभ है। गाड़ियों की स्पीड बढ़ रही है, पैसेंजर्स के लिए कैपेसिटी बढ़ रही है।
सर, 10 नई वंदे भारत ट्रेन की भी सौगात आज मोदी जी ने दिया।
हाँ बिल्कुल, अब माननीय प्रधानमंत्री जी करीब करीब इतना बड़ा टारगेट रखा है कि करीब करीब हर हफ्ते एक नई वंदे भारत फैक्ट्री से निकल रही है।
तो ये DFC का कमांड एंड कंट्रोल सेंटर है, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद किया। एक तस्वीरें भी दिखाने की कोशिश मैं आपको कर रहा हूं कि ये DFC का जो कंट्रोल एंड कमांड सेंटर है, ये काम कैसे करता है। यहाँ पे आज सुबह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद मौजूद थे, gujarat के मुख्यमंत्री और gujarat के राज्यपाल, साथ ही रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw भी मौजूद थे। और यहीं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर में रेलवे के पचासी हजार करोड़ से भी अधिक की 6000 परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। और साथ ही साथ DFC का ये कमांड कंट्रोल का भी उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है। रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw का कहना है कि इस तरह के कमांड सेंटर विकसित देशों के पास ही है, लेकिन अब भारत के पास भी अपना कमांड सेंटर हो गया है, जिससे जो मालगाड़ी से सामान जाने में 2 दिन, 3 दिन और महीनों लगते थे, अब वो कुछ घंटों में ही एक शहर से दूसरे जगह पहुंच जाएगा। कैमरामैन कपिल सोलंकी के साथ केशव कुमार झा, bharat 24, Ahmedabad.